आगे बढ़ते हैं नाइनटीन्थ में। If the function is given by g of u 2 tan inverse e की power u minus pi by 2 then g is even and is strictly increasing in 0 to infinite. देखो क्या कहना चाह रहा है। हम क्या करते हैं यहाँ पर g of u तो मुझे पता है कि क्या है g of u two times tan inverse e की power u minus of pi by two. तो g माइनस ऑफ़ यू निकालो, कितना आएगा इधर? Two times tan inverse e की power minus u minus of pi by two, ठीक है? तो इसको मैं क्या कर सकता हूँ? Two times cot inverse e की power u minus pi by two ऐसा बोल सकता हूँ। तो यहाँ से क्या आ गया ये two pi by two minus tan inverse e की power u minus pi by two. तो two into pi by two कितना हो गया? पाई पाई में से पाई बाय टू गया तो कितना बचेगा? Pi minus pi by two pi by two बचेगा। Minus two times tan inverse e की पावर यू. तो यहाँ पे नेगेटिव को कॉमन ले लो। जैसे ही आपने नेगेटिव को कॉमन लिया तो क्या बनेगा? Two times tan inverse e की power u minus pi by two. तो g of minus u, g of minus u जो है minus of g of u के बराबर है, g of minus u minus of g of u के बराबर है। तो यहाँ से मैं क्या कह सकता हूँ कि जी ऑफ़ यू जो है मेरा, ये कैसा फ़ंक्शन है आपका? एक ऑड फ़ंक्शन है, ठीक है। अब ये ऑड तो हो गया, तो ऑड वाला ऑप्शन तो मुझे दिख रहा है, बस अब इसकी इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग की बात करनी है। तो g dash of u, g dash of u अगर मैं निकालना चाहूँ तो कितना आएगा? Two times tan inverse one upon e की पावर टू यू और ई की पावर यू का ई की पावर यू आ गया। देखो ये हमेशा इंक्रीजिंग रहेगा, ठीक है। तो odd and is strictly increasing in minus infinity to infinity.